भाई मैं आज कुछ आपको ऐसे रीजन बताने वाला हूँ कि भाई आपको XUV300 क्यों नहीं लेनी चाहिए, जो मेरे को तीन फैक्टर इसके सबसे ज़्यादा डिसअपॉइंट करता है। वो है भाई, पहला है इसका भाई सबसे मेजर दिक्कत है भाई, इसमें रेगुलेटिंग नॉइस आता है, मतलब अंदर बहुत ज़्यादा नॉइस आता है। अगर आप गाड़ी चलाओगे भाई डेस्कबर्ड से लेके आपके सस्पेंशन तक आवाज़ बहुत ज़्यादा आता है, तो भाई नई गाड़ी के लिए ये ठीक नहीं है। दूसरी चीज़ भाई, अगर आप ट्रैवलिंग के शौकीन हो तो भाई इस गाड़ी में बूट स्पेस 257 लीटर का आता है, मतलब दो सौ सत्तावन लीटर का बूट स्पेस आता है इस गाड़ी में। और भाई ये बहुत कम है, क्योंकि भाई हैचबैक से भी कम है, एक हैचबैक में भी 260 लीटर का बूट स्पेस आता है। और थर्ड नेगेटिव भाई, इस गाड़ी में कोई अपडेट नहीं आया, मतलब जब से ये गाड़ी लॉन्च हुई है तब से कोई अपडेट नहीं आया, केवल महिंद्रा इसका डे टू डे फीचर कम कर रहा है, प्राइस बढ़ा रहा है।